तो हे गाइस कैसे हो आप सब? GamingNews15K here. Guys ये वीडियो में हम देखने वाले हैं वो रियल रीजन जिसकी वजह से ग्लोबल ई स्पोर्ट ने अपने bgmi ऑपरेशन को पूरी तरीके से बंद कर दिया।
We decided we are going to put a pause on our entire bgmi operations.
And guys साथ ही में देखेंगे जब ghatak bhai ने गोल्डी भाई को कॉल की, बट उससे पहले देखते हैं कल का एक टॉप कमेंट जहां पर आर्मी गेमिंग ने ये लिखा है जय माता जी। चलो गाइस अब जल्दी से आगे बढ़ते हैं वीडियो में, जहां पर पहली अपडेट निकल कर आती है BGS 2023 round 3 day 3 की तरफ से। तो गाइस ग्रुप 6 के ओवरऑल स्टैंडिंग आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो, जहां पर नंबर 1 पर चल रही है टीम एक्सपार्क विद 66 पॉइंट एंड साथ ही में सेकंड नंबर पर है Newman gaming with 60 points. And guys group 5 की ओवरऑल स्टैंडिंग ये है, जहां पर नंबर 1 पर है Revenant e sport with 49 points and team soul है हैशटैग 2 पर विद 46 पॉइंट्स। एंड गाइस अभी तक ये बोला जा रहा है कि ग्रुप 5 सबसे डिफिकल्ट होने वाला है, जैसे कि आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो, जहां पर सभी टीम्स के टोटल पॉइंट्स में ज्यादा डिफरेंस नहीं है। तो गाइस अब let's see हमको आज क्या फाइनल ओवरऑल स्टैंडिंग देखने को मिलने वाली है। और गाइस बीजेएस के रिलेटेड बात कर ही रहे हैं तो कल हमको bgmi ऑफिशियल्स की तरफ से एक पोस्ट देखने को मिला था, जो कि आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। बेसिकली यहाँ पर हम बीजेएस राउंड 2 के सभी टॉप फिनिश लीडर्स को देख सकते हैं एंड इसमें नंबर 1 पर रहे हैं godlike Jonathan with 30 finishes. And guys फिर ये चीज को शेयर करते हुए जोनाथन ने वो सैडनेस एंड डिसअपॉइंटमेंट वाली इमोजी लगाई। रीजन तो गाइस आपको पता ही है, godlike got eliminated from BGIS। और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है godlike शैडो के रिलेटेड। तो गाइस क्योंकि अभी करंट godlike के लाइनअप में हमको S power, Jonathan, Neo and जी गॉड देखने को मिले थे, तो काफी सारे लोग ये पूछ रहे थे कि शैडो कहां पर है एंड क्या वो team godlike को लीव करने वाले हैं अब। तो गाइस वो चीज पर नियो ने पहले ये रिएक्ट किया था।
शैडो कहाँ है? शैडो का पता है, शैडो से बात हुआ है घर पे गाइस, वही फिलहाल तो से बात हुआ है।
एंड इसके बाद जब कमलजीत पाजी लाए हुए थे तो वहां पर भी काफी सारे लोग ये चीज के रिलेटेड उनसे पूछ रहे थे, तो आप उनका भी रिएक्शन देखिए।
शैडो का क्या सीन है? शैडो गणपति के बाद आएगा शायद से, बट आ रहा है वो घर, इधर बूट कैंप आ रहा है। शांतनु की बात हुई थी उसकी, उससे बट आ रहा है यार। शैडो को लेके पब्लिक इतना टेंशन क्यों ले रही है, मेरे को समझ नहीं आ रहा है। शैडो लीव तो नहीं करेगा भाई, क्यों करेगा भाई, नहीं करने वाला है गाइस, एक चीज दिमाग में।
और गाइस नेक्स्ट एक थोड़ी सीरियस अपडेट है S8UL के रिलेटेड, जो कि निकल कर आती है गोल्डी भाई की तरफ से। तो गाइस गोल्डी भाई ने एक चीज को रिवील किया जहां पर कुछ लोग S8UL के खिलाफ एक एजेंडा चलाने की कोशिश कर रहे हैं। तो गाइस बीजेएस में हमको हैकर्स देखने को मिल रहे हैं, ये चीज तो आपको ऑलरेडी पता ही है। एंड गाइस इसके बाद कुछ टीम S8UL members को टैग करके इंस्टाग्राम पर स्टोरीज लगा रहे थे। एंड गाइस जब वो टीम्स का मैटर सोल्व नहीं हुआ तो वो S8UL के खिलाफ एक एजेंडा चलाने लगे कि S8UL and mortal को ई स्पोर्ट अवार्ड के लिए वोट मत करो, which obviously doesn't make any sense. And फिर ये चीज पर रिएक्ट करते हुए गोल्डी भाई ने कुछ ये कहा।
जिन्होंने वॉइस रेस करी है पहले तो उनसे पूछूंगा और वो अंडरडॉग से पूछूंगा। टीम 8bit के साथ दो साल पहले सेम चीज़ हुई थी, सेम, एंड तब हम कुछ नहीं कर पाए थे खुद के लिए भी। इस बार टीम 8bit के बीजेएस के राउंड थ्री के स्लॉट में तीन टीम बैन हुई है जो हैकर थी, उनकी वजह से उनकी गेम्स भी बैन हुए, ख़राब हुए। हम अपने लिए कुछ नहीं कर पाए।
And you guys expect us to go out of the way and story share करके हल्ला मचाने से कुछ होना जाना है नहीं। उस एजेंडा को चलाओ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस उस एजेंडा में एक सज्जन का मैंने कुछ सुना, कुछ मेरे पास एक वो आया था जो कहते हैं कि इनको वोट वोट मत करो जो हम लोग ई स्पोर्ट्स अवार्ड के लिए नॉमिनेटेड है। तो पहली बात तो भाई जी, ई स्पोर्ट्स अवार्ड कोई हम लोग का अपना अवार्ड नहीं है, it's the representation of an org from a country. And ये जो नेता बन के आए हैं ना, I know ये किसके सपोर्टर्स है और इनको जो मौका मिला है S8uL को बीच में टान के S8uL award को बीच में डालने का, this is the weirdest and the most absurd thing I have seen on internet. ये जाके सज्जन और इनका ग्रुप और कुछ अंडरडॉग्स को ये साथ में मिला के बोलते हैं कि वोट नहीं कराना इनको, और हमको स्टोरीज में टैग कर रहे हैं फुल बेशर्मी से। तो पहली बात तो S8uL is not a government of e sports, हम लोग का ठेका नहीं है, हम लोग उठा के जो है क्राफ्टन के भी वो करें, हम लोग अपनी एडमिट के लिए कुछ नहीं कर पाए। हम लोग अपना काम करते हैं, काम से सिर्फ अपना मतलब रखते हैं और जितना काम हो सके अपने लेवल पे उतना करने की कोशिश करते हैं। और जो एजेंडा चला रहा है वो भी मुझे पता है किसका फ़ैन है। आप लोग भूल जाओ कि इन चीज़ों से कुछ होने वाला है। अगर आप लोग अपने लिए लड़ाई नहीं लड़ोगे ना तो कोई आपके लिए आके नहीं लड़ाई लड़ने वाला। और S8uL ही क्यों भाई, और बीस और गया ना, सबको टैग करो। हम लोग क्राफ्टन थोड़ी है भाई।
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट है ghatak bhai एंड गोल्डी भाई के रिलेटेड। तो गाइस S8uL को आया है godlike की तरफ से एक इनविटेशन, वो क्या है आप देखिए।
हाँ जी भाजी, बाय the way किसका फ़ोन था? तो हमारे ghatak bhai का फ़ोन था। वो अपने को गणेश चतुर्थी पे इनविटेशन के लिए फ़ोन आया था। इस बार आरती है, लास्ट टाइम मिस हो गई थी, बट इस बार ज़रूर जाएंगे। मैं तो नहीं जा पाऊँगा बट मॉडल में से ज़रूर कोई ना कोई जाएगा। तो ये है रिलेशन हमारे मेरे ghatak के।
एंड गाइस इसके बाद ghatak bhai ने भी इस पर रिएक्ट करते हुए ये कहा था यस यस हम लोग जाएंगे। और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है ग्लोबल ई स्पोर्ट्स के रिलेटेड। तो गाइस आज ग्लोबल ई स्पोर्ट के ओनर रुचिंद्रा सिन्हा ने काफी सारे चीजों के रिलेटेड बात की एंड साथ ही में अभी के लिए उन्होंने अपने सभी bgmi ऑपरेशंस को बंद भी कर दिया।
We decided we are going to put a pause on our entire bgmi operations. सीधी सी बात है, we are hitting a hard reset on our bgmi division.
And guys साथ ही में उन्होंने बात की mavi के रिलेटेड, जब mavi ने सबसे तीन दिन मांगे थे ये बोलते हुए कि वो तीन दिन बाद आकर सब कुछ एक्सप्लेन कर देंगे, but guys already around fifteen days हो चुके हैं। तो एग्जैक्टली कहाँ से चीजें शुरू हुई उसके रिलेटेड रुचिंद्रा सिन्हा ने पूरा एक्सप्लेन किया। तो गाइस उनकी लाइफ का एक छोटा सा पार्ट यहाँ पर मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। अगर आपको पूरी वीडियो देखनी है तो आप ऑफकोर्स उनके चैनल पर जाकर देख सकते हो।
Of course, mavi came first, फिर मायावी आया, मैं ऑर्डर भी बता देता हूँ। We started working towards that roster. While that was happening, Mayavi told me that he has scouted a young bunch of players who have been competing for a long time, who have been doing a wonderful job. Almost दो साल से, almost दो साल से टीम लाइनअप साथ में थी। साइफर, लेजिट, प्रो, ब्लैक्स और, uh, लास्ट वाले का नाम बोलिए, प्रो, लेजिट, ब्लैक्स, साइफर और मेरे को चैट में बोल देना, मैं मार खाऊंगा। मायावी टोल्ड मी कि इन लोग को मैं ट्रेन करूंगा अंडर टीम मायावी। फिर आ गए accusations. It started with a few random videos here and there. Mayavi asked me क्या करना है, मैंने बोला इग्नोर करो. You have checked the players, you know they are fine, ignore करो. He ignored it. Same thing this year. I told him like bro check कर. We got all the players to a boot camp in Delhi. Multiple people came and met them. Vatsal वहां गया, We checked their phones, we gave them new phones, सब चेक किया, they played absolutely brilliant. We cleared them from our end of the game play के they are great. जो पास्ट में हुआ था, now it's very difficult for us to figure out past में क्या हो रहा था, किसने क्या किया, कैसे किया। हर एक एक्यूजेशन का, जितना भी स्नेहल हो, गुज्जर हो, any person, every single accusation का मायावी ने टीम के साथ बैठ के पूरा का पूरा रिस्पॉन्ड किया है with answers, with screenshots, with recordings. और ये सारे वीडियोस उसने रिकॉर्ड किए थे in the first week of September. अभी हो रहा है मिड सितंबर, जब उसने बोला था ना तीन दिन में सारे जवाब दे रहा हूँ, सारे रिकॉर्ड करके उसने मुझे भेज दिए। I told Mayavi straight like, bro, at this point I don't care कौन लेजिट है कौन लेजिट नहीं है, I don't care who is hacking not hacking, it is causing negative PR to my company, to everything that we have built over the last seven years. I don't want that to, I don't want that to be a problem. We decided we are going to put a pause on our entire Bgmi operations and reevaluate everything that we're doing. Exactly what we have done in Valorant, we also want to do in Bgmi. सीधी सी बात है, we are hitting a hard reset on our Bgmi division. We want to fix all of this. We want to ensure that all these things don't happen in the future. We want to ensure that we have full control. A big mistake that we made was not having full control, not even knowing कि ये स्लॉट जी फिनिक्स का नहीं था।
एंड गाइस इसके बाद अब क्वेश्चन ये निकल कर आते कि क्या मूवी भी अब ग्लोबल ई स्पोर्ट का पार्ट नहीं रहेंगे, तो फिर वो चीज के रिलेटेड गोल्डी भाई ने भी रिएक्ट किया, आप देखिए।
तो Mavi is still a part of G, like I said. I don't want to comment on, वो ऋषि भाई खुद आके बताएंगे, बट मेरी mavi से बात हुई, Mavi is still a part of G. They are starting from scratch, अपना Bgmi का पूरा रोस्टर के साथ अपने पूरा Bgmi को वो रिफ्रेश कर रहे हैं। Probably Mavi will lead it and alongside वो जो प्लेयर्स डालेगा, it will go on from there on.
और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है Bgmi में चीट्स के रिलेटेड। तो गाइस ऑलरेडी हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था जहां पर राउंड वन एंड राउंड टू के बाद Bgmi ऑफिशियल्स की तरफ से हमको काफी स्ट्रिक्ट एक्शन देखने को मिले थे, बट गाइस लिटरली उसके बाद भी ये चीज रुकने का नाम नहीं ले रही है। एंड कल भी हमको कुछ प्लेयर्स लाइव बैन होते हुए दिखे एंड उनका स्क्रीनशॉट आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है Bgmi की एक और वन ब्लेड के रिलेटेड। तो गाइस वन ब्लेड का नाम तो ऑलरेडी आपने बीजीएमएस 2023 से सुना ही होगा। एंड गाइस कल अचानक से हमको कैनरी की तरफ से एक स्टोरी देखने को मिली जो कि वन ब्लेड का पार्ट थे एंड वो आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। One Blade org is no longer involved in e sport, Canary, Jadoo and Rockstar are now united as team Canary until further notice. तो गाइस बेसिकली कैनरी ने यहाँ से ये लिखा कि वन ब्लेड ऑर्ग अब ई स्पोर्ट का पार्ट नहीं है। एंड गाइस साथ ही में उन्होंने आगे टूर्नामेंट ऑर्गेनाइजर से ये रिक्वेस्ट भी की कि अब आप टीम कैनरी को ही स्लॉट देना, ना कि किसी थर्ड पार्टी ऑर्ग्स को। एंड गाइस इसके बाद हमको वन ब्लेड की तरफ से भी रिप्लाई देखने को मिला एंड वो भी आप स्क्रीन पर देख सकते हो। वहां पर उन्होंने लिखा कि टीम वन ब्लेड अभी भी ई स्पोर्ट में ऑपरेट कर रही है एंड हीरो एंड गोस्टी अभी भी वन ब्लेड का पार्ट है एंड वन ब्लेड के बैनर के अंडर ही खेल रहे हैं। एंड फिर उन्होंने भी टूर्नामेंट ऑर्गेनाइजर्स के लिए ये लिखा, all the operations are handled by our manager, don't be mislead by any fake news and rumours. और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है godlike के गर्ल्स लाइनअप के रिलेटेड। तो गाइस कल godlike रेबल ने रिप्लाई किया बीजीएमएस में क्वालिफिकेशन के रिलेटेड, तो एग्जैक्टली जो उन्होंने कहा आप देखिए।
तुम्हारा टीम क्वालिफाई किया कि नहीं?
नो।
No, we did not qualify.
No नहीं किया गाइस नहीं किया।
बहुत टफ हो गया है भाई कंपटीशन।
तो बस गाइस फिलहाल की वीडियो में इतना ही था। गाइस अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो, एंड साथ ही में वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को भी लाइक कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।